हेलो स्टूडेंट, मैं मोहित तोमर आपका PCM subject learning channel में स्वागत करता हूं। आज का जो हमारा टॉपिक है वह है विलयन चैप्टर का हेनरी का नियम तथा सीमाएं। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको हेनरी का नियम तथा उसकी सीमाएं बताऊंगा। तो वीडियो शुरू करने से पहले यदि आप रोज़ाना class 12 NCERT की फिजिक्स, Chmistery, मैथ की इसी प्रकार की वीडियो पाना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए तथा उसके आगे की बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए ताकि हमारी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो दोस्तों, पहले मैं आपको हेनरी का नियम बताऊंगा तथा फिर उसके बाद उसकी सीमाएं। तो चलते हैं हेनरी के नियम पर। तो दोस्तों, हमारा टॉपिक है हेनरी का नियम। क्या है? हेनरी का नियम। तो हेनरी नामक जो वैज्ञानिक थे उन्होंने एक नियम प्रतिपादित किया था। क्या किया था? एक नियम प्रतिपादित किया था। तो आज उस नियम पर हम बात करेंगे। तो हेनरी के नियम के अनुसार किसी गैस का वाष्प अवस्था में आंशिक दाब पी विलयन के गैस के मोल प्रभाज एक्स के समानुपाती है। तो दोस्तों, अब आप कहेंगे कि आंशिक दाब पी और मोल प्रभाज एक्स किसे कहते हैं? तो किसी गैस के ताप और आयतन किसी गैसीय मिश्रण के ताप और आयतन के बराबर हों तो उस गैस का जितना भी दाब होगा वह आंशिक दाब पी कहलाएगा। और मोल प्रभाज एक्स, तो विलेय और विलायक के ग्राम अणुओं की कुल संख्या के अनुपात को मोल प्रभाज एक्स कहते हैं। तो दोस्तों, आप समझ गए होंगे कि आंशिक दाब पी और मोल प्रभाज एक्स किसे कहते हैं। तो दोस्तों, गैस का जितना भी आंशिक दाब पी आएगा वह मोल प्रभाज एक्स के समानुपाती होगा और जो विलेय और विलायक के गैस के जितने भी मोल प्रभाज एक्स ज्ञात होंगे वो आंशिक दाब पी के समानुपाती होंगे। तो हम लिख सकते हैं अर्थात पी अनुपाती एक्स। क्या लिख सकते हैं? पी अनुपाती एक्स, क्योंकि आंशिक दाब पी और मोल प्रभाज एक्स समान है, मतलब समानुपाती हैं। तो अब लिखेंगे हम पी बराबर जो अनुपाती है, हम अनुपाती के स्थान पर के एच लिख देंगे। क्या लिख देंगे? के एच और एक्स। दोस्तों, जहाँ के और एच है वह हेनरी स्थिरांक है। क्या है? हेनरी का स्थिरांक है। तो हम लिखेंगे जहाँ के और एच बराबर वहाँ क्या? हेनरी स्थिरांक।
तो दोस्तों जहाँ के और एच होगा वहाँ हेनरी का स्थिरांक होगा। दोस्तों यह है हमारा हेनरी का नियम। तो दोस्तों अब हमारा जो टॉपिक है वह है हेनरी के नियम की सीमाएं। दोस्तों अब हमारा टॉपिक है हेनरी के नियम की सीमाएं। तो अब मैं आपको हेनरी के नियम की सीमाएं बताऊंगा। दोस्तों पहली सीमा है हेनरी का नियम केवल आदर्श गैस के लिए मान्य है। तो दोस्तों जो हेनरी का नियम है वो केवल आदर्श गैस के लिए है और किसी गैस के लिए नहीं है। दूसरा है ताप स्थिर तथा बहुत कम होना चाहिए। तो दोस्तों जो गैस का ताप है वो स्थिर होना चाहिए और बहुत कम होना चाहिए। तीसरा है उच्च दाब होना चाहिए। तो दोस्तों गैस का जो दाब है वह उच्च होना चाहिए। चौथा है गैस की आणविक अवस्था द्रव तथा गैसीय दोनों अवस्था में होनी चाहिए। तो दोस्तों जो गैस की आणविकता है वह द्रव और गैसीय दोनों अवस्था में समान होनी चाहिए। तो दोस्तों ये था हमारा हेनरी का नियम तथा उसकी सीमाएं। यदि आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई तो लाइक सब्सक्राइब जरूर करें। तो कोई परेशानी हो तो मेरे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें।